हे गाइज बड़ सब तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाड़ा हूँ हाउ तो ड्राइब बुलेट या रोयल इंफिल्ड की कोई भी बाइक कैसे ड्राइब करें अल्रडी मैं स्टोपिक के पर वीडियो बना चुका हूँ लेकिन बहुत से लोगों ने कमेंट किया क के इसके इंदर विंड नोईस आ रही है अगरा वगरा क्वाल्टी अच्छी नहीं है तो इस बार मैं कैमरे से सूट कर रहा हूँ आपको क्वाल्टी बिल्कुल अच्छी देखने को मिलेगी तो सबसे पहले मैं आपको बुलेट चलाना सिखना है तो उससे पहले आप एट- description box में मिल जाएगा जाके हमने वहाँ पर bike step by step से आई आपको चलानी ठीक है तो पहतर है है कि आप पहले bike सिखें अदरवाइज आप direct भी इसको सीख सकते हैं अगर आपको cycle चलानी आती है तो लेकिन उसमें थोड़ी से आपको दिक्कत हो सकती है ठीक है तो शुरू करते हैं आज की वीडियो तो सबसे पहले मैं आपको इसके controls के बारे में बता देता हूँ थोड़ा सा कुछ ऐसी होती है हमारी bullet ठीक है यह इसका meter है और यहाँ पर यह जो है आपको यह सुईयां दिख रही है यह battery के प्रेसर के लिए होती है यह middle में होनी चाहिए ठीक है जब भी आप कीक मारें यह middle में हो यह ज़रूर ध्यान रखें ओके और यहाँ पर आप देख रहे हैं यहाँ पर यह pass स्वीच है सामने से कोई गाड़ी आ रही है तो हम pass देते हैं तब ही bike start होगी बहुत से बंदों को तो यह भी नहीं पता होता है कि यह kill switch होता है ठीक है तो comment करते हैं कि भाई हमकी कमारते है start ही नहीं होती तो आप यह kill switch on करना भूल जाते हैं इसको जरूर करें यहां से आपने जैसे ओन किया ठीक है फिर उसके बाद यहां पर किल switch को जरूर ओन करना है यहां पर आप ओन करें इस टाइप जरूर देख लेंगी न्यूटल हो न्यूटल करना byk मैं आपको आपको चिखकाता हूं इस त stub इसमें गेर होता है лер की तरफ जैसे अपनी नोर्मल रीवाइक पास होत्ता है लेकिन उसके इंदर डिस्क ब्रेक आता है, डबल डिस्क आता है, थोड़ा असा उसमें ब्रेक पे आपको थोड़ा ज्यादा ध्यान देना होता है, उसके उपर में एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा, जैसे मेरे पास बाइक अबलेबल होती है, तो इस तरफ आपकी ब्रेक हो पहला गेर लगाओगे तो यह ऐसे आगे ही तरफ लगता है ठीक है फिर जब आपको दूसरा लगाना है तो आपको पिछे दबाना पड़ेगा तो पहले भाई की न्यूटल होगी ठीक है और फिर दूसरा लग जयाएगा ऐसे ठीक है फिर तीसरा भी आपको पिछे लगाना है चोथा भी आपको पिछे लगाना है पांच वा भी आपको ऐसे पिछे लगाना है ठीक है पांच गेर होते हैं इसके अंदर मैं आपको द्वारा बता देता हूँ ठीक है नूटल करने के लिए पहले फिर मैं आपको बता तो यह पर नूटल होती है, मैं आपको द्वारा संदता हूँ, जैसे नूटल मान लिजी आपके बाइक, अब नूटल है, ठीक है, तो आपने पहला गेर निच्छे लगाना, आग गे की तरफ, यह लग गया, ठीक है, फिर आप इसको जब पिछे दबाओगे, तो दूसरे से पहले नूटल होगा, ठीक है, बाइक, बीच में नूटल आता है, फिर दूसरा लगता है, ठीक है, आपने पहला लगाया, फिर आपने द्वारा पिछे दबाया, तो नूटल हो गई, फिर दूसरा लगेगा, आपको बत्ती के अंदर भी दिएगा, नूटल होता हुआ, ठी तो फिर फिर यहां पर दूसरा लगेगा नूटल के बाद फिर यहां पर दूसरा लगेगा फिर फिर तो फिर फिर अप Lorισ..? चोथे में आना पड़ेगा तीसरे में पड़ेग ग्रफ पाचमें तो आप तीसरे डिएर में है तो आपको पहले दुसरे में आने पड़ेगा फिर जो ELอ तो गेर का होप आपको समझ में आ गया है मैं आपको ड्राइव करके भी दिखाऊंगा अच्छे से डिटेल में ओके तो इस तरह से इसमें आपको बचा चुका हूँ तो ड्राइव करने के लिए बेसिकिली कल्च को आपने दबाना है यहां से ठीक है और यहां पे इसको फर्स सरब पाच्चे वगरा उनके अंदर भी ऐसे गेर होता है यहां मा की जो बाइक आती आरवन फाइव वगरा वैसा ही गेर सिस्टम इसके अंदर है ठीक है एक बार मापको अच्छे से और बता देता हूं पहले आपने इसको यहां से ओन करनी है इसको की चेक करना है बाइक न कि नूटल करेंगे इसको आग गया की तरफ ठीक है और यह नूटल हो गई नूटल नहीं हो यह अभी यहां पर देखी नूटल हो गई है ठीक है और यहां पर अब हमने इस इंजन किल स्विच को ओन करना है ओके और अब किक लगाने है क्योंकि किक स्टार्टर सेल्फ इसके अंदर नहीं आता है तो हमने इसकी फिर किक लगानी है कि अब यह बाइक स्टार्ट हो गई है तो बेसिकली जैसे में नॉर्मल बाइक समकल्च दबा के गेर लगाते हैं यहां पर मैंने कल्च दबाई इसमें गेर में आपको दाया था पहले आगे लगता है ठीक है और फिर हम इसको दिरी दिरे कल्च को छोड़ते हुए चलेंगे और इसको आगे फोड़ा एकसिडेटर करेंगे जैसे नॉर्मल बाइक को चलाते हैं और यह चलने लग जाएगी ठीक है है हमने ऐसे चलाना इसको फिर हमने कल्च दबाके दूसरा गेर लगाना है पिछे की तरफ और यह चल जाएगी बाइक ठीक है कुछ इस तरह से एजी ह ज्यादा फरक नहीं सिर्फ गेर का थोड़ा सा डिफरेंस है आप पहले आगे पहला गेर लगता है फिर इसमें न्यूटरल आता है फिर इसमें अपना सेकेंड लगता है बस इतना ही डिफरेंस है कुछ ज्यादा डिफरेंस नहीं है तो थोड़ा सा माइंड मत करना रोड थोड़ा सा ऐसा ही है यहां पर क्योंकि हम आई वे पर आपको चला की दिखानी सकते ठीक है तो कुछ इस तरह से बाइक बस एक बार और आपको अच्छे से एक्स्प्लेन कर देता हूं कैसे इसको स्टार्ट करना है सबसे पहले आपने की कोन करना है अब आप देख पा रहे हैं यहां पर नूटल है और यह प्रेसर वाड़ी भी ठीक है अब आपने इंजिन किल स्विच कोन करना है फिर आपने कीक लगानी है क्योंकि बाइक नूटल में है तब ही कीक लगानी है तो यहां पर हमने कीक लगाई किक लगाते हैं वक्त आपने ध्यान देना है कि रेस ने आपने बिल्कुल नहीं देना वरना बाइक बैक मारेगी अगर आप रेस दोगे तो बाइक बैक मारेगी ठीक है अब आपने कलच प्रेस करना है ठीक है और फर्स्ट गेर लगाना आगे की तरफ ठीक है ये बाइक में गेर लग गया अब इसको धरी-दरे ड्रायू करना है कल से धरी-दरे खोड़ना एक्सिलेटर देना है ठीक है अब सेकंड गेर लगाना पिछे ऐसे अब न्यूटल करेंगे हम एक बार और न्यूटल आगे ही होगा ठीक है ब्रेक लगा इसका अम आप फिर आपको स्टार्ट क पिछे लगता है थार्ड गेर फॉर्थ एंड फिफ्थ इस तरह से गेर लगेंगे ठीक है तो होप आपको समझ में आ गया होगा कैसे गेर लगते हैं इसमें थे पिस्झे दबाव गता है और फिर से मापको पता देता ओं यहां पर यहां पर अच्छे से बैठके एक बार और-अपने पहला गेर तो यही नॉर्मली बाइक बाकी तो आपने इसको नॉर्मली बाइक की तरह ही ड्राइव करना है इस तरह से बुलेट चलता है अगर आपको फिर भी समझ में नहीं आया है तो मैंने एक और वीडियो बना रखी आप उसमें जाके देख सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें क्लासिक की वीडियो आपको मैं जल्दी ही बना की दिखाऊंगा थैंक यू